हेलो एवरीवन, Speed gyan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा की भाषा एवं साहित्य के बारे में। इनके ऊपर जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस बनेंगे उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। पहला क्वेश्चन है, प्रदेश में भाषा का ज्ञान कब से उत्पन्न माना जाता है? ऑप्शन ए है 600 ईस्वी के बाद, बी है 1500 ईस्वी से पहले, सी है 700 ईस्वी के बाद और डी है 1000 ईस्वी के बाद। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1500 ईस्वी से पहले। जो प्रदेश में भाषा का ज्ञान है वो कब से उत्पन्न माना जाता है? वो माना जाता है 1500 ईस्वी से पहले। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश की ज्ञात प्रथम भाषा कौन सी है? ऑप्शन ए है कोरवी, बी है संस्कृत, सी है प्राकृत और डी है छांदस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कोरवी। जो हरियाणा प्रदेश की पहली ज्ञात भाषा है वो है कोरवी। ठीक है, कौन सी है? कोरवी। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध रचना बीजक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए है संत गरीबदास, बी है संत लालदास, सी है संत वीरभान और डी है संत आत्माराम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए संत गरीबदास। ठीक है, प्रसिद्ध रचना बीजक, कौन सी रचना? बीजक, इसके रचनाकार है वो है संत गरीबदास। इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था छुड़ानी में। छुड़ानी में ये कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है झज्जर में। ठीक है, और कब हुआ था? 1717 ईस्वी में। जो संत गरीबदास है इन्होंने हरियाणवी भाषा में बहुत सारी कविताएं लिखी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्राण सांकली के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए है श्रीधर, बी है मस्तनाथ, सी है चौरंगीनाथ और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चौरंगीनाथ। प्राण सांकली इसके रचनाकार कौन है? ये है चौरंगीनाथ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संस्कृत साहित्य के ग्रंथों में शामिल नहीं है, यानी कि कौन सा जो है वो शामिल नहीं है। ऑप्शन ए है कबीर चित्रम, बी है दयानंद लहरी, सी है बनारसी विलास और डी है चित्रबोधिनी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बनारसी विलास। ठीक है, जो बनारसी विलास है वो संस्कृत साहित्य के ग्रंथों में शामिल नहीं है। बाकी कबीर चित्रम, दयानंद लहरी और चित्रबोधिनी ये संस्कृत साहित्य में के ग्रंथों में शामिल हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अमानत एक शहीद की उपन्यासकार का क्या नाम है? ऑप्शन ए है मोहन चोपड़ा, बी है मधुकांत, सी है उर्मी कृष्ण और डी है कृष्ण बाछल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कृष्ण बाछल।
अमानत एक शहीद की जो उपन्यासकार है उसका क्या नाम है? कृष्ण बाछल। ठीक है, ये क्या है? ये एक उपन्यासकार है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साहित्यकार हरियाणा के जैन साहित्य रचना से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है जयराम शास्त्री, बी है सूरदास, सी है मालदेव और डी है जगत राय। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जयराम शास्त्री। ठीक है, जो जयाराम शास्त्री है ये साहित्यकार हरियाणा के जैन साहित्य रचना से संबंधित नहीं है। बाकी सूरदास, मालदेव और जगत राय ये सभी किससे संबंधित है? जैन साहित्य की रचना से। अगला क्वेश्चन है, कौन सी सदी को हरियाणा में संत संप्रदाय का स्वर्ण काल माना जाता है? ऑप्शन ए है सोलहवीं, बी है अठारहवीं, सी है सत्रहवीं और डी है पंद्रहवीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अठारहवीं। अठारहवीं सदी को हरियाणा में संत संप्रदाय का स्वर्ण काल माना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में हिंदी का प्रथम साहित्यकार किसे माना जाता है? हिंदी का प्रथम साहित्यकार, ऑप्शन ए है श्रीधर, बी है सूरदास, सी है चौरंगीनाथ और डी है पुष्पदंत। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चौरंगीनाथ। चौरंगीनाथ को हरियाणा में हिंदी का प्रथम साहित्यकार माना जाता है। ठीक है, हिंदी का प्रथम साहित्यकार कौन है? चौरंगीनाथ। अगला क्वेश्चन है, टूटते बंधन के उपन्यासकार कौन है? ऑप्शन ए है हेमराज निर्गम, बी है कृष्ण बाछल, सी है मोहन चोपड़ा और डी है डॉक्टर शशि भूषण भूषण सिंह। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हेमराज निर्गम। हेमना हेम हेमराज निर्गम टूटते बंधन इसके उपन्यासकार है। ठीक है, टूटते बंधन के उपन्यासकार। अगला क्वेश्चन है, साए अपने अपने जो ये, ये उपन्यासकार है, इस उपन्यास के लेखक का क्या नाम है? ऑप्शन ए है अभिमन्यु अनंत, बी है मधुकांत, सी है अमृतलाल मदान और डी है राजकुमार निजात। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी राजकुमार निजात। ठीक है, साए अपने अपने जो ये उपन्यास है इसके जो लेखक हैं वो हैं राजकुमार निजात। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रोहतक में जन्मे बनारसीदास की प्रसिद्ध रचना कौन सी है? ऑप्शन ए है सुंदर विलास, बी है सुंदर श्रृंगार और सी है अर्ध कथानक और डी है सतसई। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अर्ध कथानक। ठीक है, रोहतक में जन्मे कौन? बनारसी दास। इसकी जो प्रसिद्ध रचना है वो है अर्ध कथानक। ठीक है, और बनारसी दास द्वारा अर्ध कथानक के अलावा कौन कौन सी जो रचनाएं हैं वो है उनके द्वारा और लिखी गई रचनाएं हैं नाटक समयसार, बनारसी विलास, नाम माला, ये सभी रचनाएं किसकी हैं? बनारसी दास की। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संतोष जय तिलक किसकी रचना है? जो संतोष जय तिलक है ये किसकी रचना है? ऑप्शन ए है पुष्पदंत, बी है बूचराज, सी है भगवती दास और डी है श्रीधर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बूचराज। संतोष जय तिलक ये रचना है, ये है बूचराज की। अगला क्वेश्चन है, माटी का मोल जो उपन्यास है ये किसने लिखा है? ऑप्शन ए है जय नारायण कौशिक, बी है हेमराज निर्गम, सी है अभिमन्यु अनंत और डी है कृष्ण मदहोश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जय नारायण कौशिक। माटी का मोल जो ये उपन्यास है ये लिखा है जय नारायण कौशिक ने। अगला क्वेश्चन है, मेहंदी रचे हाथ, मेहंदी रचे हाथ उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मोहन चोपड़ा, बी है रमेश चंद्र जैन, सी है मधुकांत और डी है कृष्ण बाछल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रमेश चंद्र जैन। ठीक है, मेहंदी लगे मेहंदी रचे हाथ जो ये उपन्यास है इसके लेखक है रमेश चंद्र जैन। अगला क्वेश्चन है, रत्नावली किसकी प्रसिद्ध रचना है? ऑप्शन ए है मस्तनाथ, बी है माणिक्यराज, सी है हरद्वारी लाल और डी है हर्षवर्धन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी हर्षवर्धन। ठीक है, रत्नावली किसकी प्रसिद्ध रचना है? हर्षवर्धन की। अगला क्वेश्चन है, अध खिला फूल, अध खिला फूल किसकी प्रसिद्ध रचना है? ऑप्शन ए है माधव प्रसाद मिश्र, बी है ठाकुर फेरू, सी है बालमुकुंद गुप्त और डी है नेमीचंद। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बाल मुकुंद गुप्त। ठीक है, अध खिला फूल जो ये प्रसिद्ध रचना है ये है बाल मुकुंद गुप्त की। ठीक है, इनके द्वारा और अलग जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं वो कौन कौन सी है? इनके द्वारा और लिखी गई रचनाएं हैं तारा, अश्रुमती, तुलसी सुधाकर, एक लिपि की जरूरत, देवनागरी अक्षर, हिंदुस्तान के रसमुक्त, ठीक है, आदि ये सभी जो रचनाएं हैं ये किसकी हैं? बाल मुकुंद गुप्त के द्वारा लिखी गई। अगला क्वेश्चन है, टूटा हुआ आदमी उपन्यास के उपन्यासकार कौन है? ऑप्शन ए है उर्मी कृष्ण, बी है मोहन चोपड़ा चोपड़ा, सी है मधुकांत और डी है कृष्ण मदहोश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मोहन चोपड़ा। ठीक है, टूटा हुआ आदमी ये जो उपन्यास है ये किसके द्वारा लिखा गया है? मोहन चोपड़ा के द्वारा। ठीक है, और इनके अलावा और कौन कौन सी है? इनके द्वारा और जो उपन्यास है वो है बाहें, बाहें, नीड के आगे, एक छाया और मैं। ठीक है, ये सभी जो उपन्यास हैं ये लिखे हैं मोहन चोपड़ा ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन है रूपचंद शतक, रूपचंद शतक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है भगवती दास, बी है पुष्पदंत, सी है मालदेव और डी है रूपचंद पांडे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी रूपचंद पांडे। ठीक है, रूपचंद शतक ये लिखा है रूपचंद पांडे ने। अगला क्वेश्चन है अकायदे अजीम, अकायदे अजीम नामक हरियाणवी गद्य पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन ए है ताराचंद, बी है शेख जमाल, सी है शाह मोहम्मद और डी है शाह गुलाम जिलानी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी शाह मोहम्मद। ठीक है, अकायदे अजीम किसने लिखी है? शाह मोहम्मद ने। अगला क्वेश्चन है अंबाला में जन्मे भगवती दास का प्रमुख जैन साहित्य कौन सा है? ऑप्शन है सीता सेतु, बी है विलास, सी है नवरास और डी है चुनड़ी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सीता सेतु। ठीक है, अंबाला में जन्मे कौन? भगवती दास, जो इनकी प्रमुख जैन साहित्य है वो है सीता सेतु। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हरियाणा का प्रथम सूफी संत कौन था? ऑप्शन है शेख जमाल, बी है शेख फरीद, सी है शेख उस्मान और डी है शेख मोहम्मद तुर्क। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी शेख मोहम्मद तुर्क। ठीक है, हरियाणा का प्रथम सूफी संत वो था शेख मोहम्मद तुर्क। अगला क्वेश्चन है हादी ए हरियाणा के नाम से कौन प्रसिद्ध था? ऑप्शन है शेख फरीद, बी है शाह मोहम्मद, सी है शेख उस्मान और डी है हजरत खैरू। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शाह मोहम्मद। हादी ए हरियाणा इस नाम से जो प्रसिद्ध था वो था शाह मोहम्मद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है चित्रबोधनी नामक टीका किसने लिखी? चित्रबोधनी नामक टीका किसने लिखी? ऑप्शन ए है पंडित हरिपुण्य, बी है छज्जूराम शास्त्री, सी है सूरदास और डी है सत्यमेव वशिष्ठ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पंडित हरिपुण्य। चित्रबोधनी जो नामक टीका है ये लिखा है पंडित हरिपुण्य ने। अगला क्वेश्चन है अमरसेन चरित्र खंड काव्य किसने लिखा? अमरसेन चरित्र जो खंड काव्य है वो किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन ए है हरद्वारी लाल, बी है माणिक्यराज, सी है बाणभट्ट और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी माणिक्यराज।
अमरसेन चरित्र जो खंड है, खंड काव्य किसके द्वारा लिखा गया है? माणिक्य राज के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, विवाह पद्धति पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन ए है सीताराम शास्त्री, बी है पंडित माधव आचार्य, सी है पंडित विद्याधर शास्त्री और डी है जय जयराम शास्त्री। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी पंडित विद्याधर शास्त्री। ठीक है, पंडित विद्याधर शास्त्री ने कौन सी पुस्तक लिखी है? विवाह पद्धति। ठीक है, विवाह पद्धति पुस्तक लिखी है पंडित विद्याधर शास्त्री ने। अगला क्वेश्चन है, हरियाणवी भाषा को किस मुख्य बोली का ही रूप माना जाता है? ऑप्शन ए है भोजपुरी, बी है पाली, सी है मिश्रित और डी है कोरवी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी कोरवी। ठीक है, जो हरियाणवी भाषा है ये किसकी मुख्य बोली का ही रूप माना जाता है? वो है कोरवी भाषा का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोरवी मूलतः किस मुख्य बोली का प्रारूप मानी जाती है? ऑप्शन ए है खड़ी, बी है अवधी, सी है संस्कृत और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए खड़ी। ठीक है, जो खड़ी बोली है वो मूलतः, जो कोरवी बोली है वो मूलतः खड़ी बोली का ही प्रारूप मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, जैन काव्यधारा में हरियाणवी का प्रयोग करने वाले प्रमुख साहित्यकार थे, कौन थे? ऑप्शन है नित्यानंद, बी है श्रीधर, सी है जैतराम और डी है बंसीलाल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी श्रीधर। जैन काव्यधारा में हरियाणवी का उपयोग करने वाले जो प्रमुख साहित्यकार थे वो थे श्रीधर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राज्य की शासकीय भाषा कौन सी है? ऑप्शन ए है हरियाणवी, बी है पंजाबी, सी है हिंदी और डी है अंग्रेजी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी हिंदी। जो राज्य की राज शासकीय भाषा है वो है हिंदी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सूरसागर किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन ए है बनवारी दास द्वारा, बी है सूरदास द्वारा, सी है उद्धवदास द्वारा और डी है बनारसी दास द्वारा। ये शायद दो बार रिपीट हो गया यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उद्धवदास द्वारा। ठीक है, उद्धवदास द्वारा सूरसागर लिखी गई है। किसके द्वारा? उद्धवदास के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, आल्हा साहित्य की कौन सी गाथा है? आल्हा, जो आल्हा है ये साहित्य की कौन सी गाथा है? ऑप्शन ए है पंजाबी भांगड़ा, बी है कश्मीरी गीत, सी है भारतीय नाटक और डी है लोकवीर गाथा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी लोकवीर गाथा। आल्हा, जो आल्हा है ये साहित्य की एक लोकवीर गाथा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ईख की खेती प्रहसन के लेखक कौन है?
ईख की खेती प्रहसन के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है राजाराम शास्त्री, बी है मूलचंद वर्मा, सी है साधुराम और डी है हरिकेश। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राजाराम शास्त्री। ठीक है, ईख की खेती प्रहसन के जो लेखक हैं वो है राजाराम शास्त्री। ठीक है, इन्होंने ही हरियाणा का जो प्रथम उपन्यास है कौन सा? झाड़ू फ्री, झाड़ू फ्री लिखा है। ठीक है, किसने लिखा है? राजाराम शास्त्री ने। हरियाणा का पहला उपन्यास कौन सा है? झाड़ू फिरी। अगला क्वेश्चन है, महम के किसने राममाला काव्य की रचना की थी? ऑप्शन ए है आत्मानंद आत्मानंद, बी है शंकरलाल, सी है अली बख्श और डी है सैयद गुलाम हुसैन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सैयद गुलाम हुसैन। ठीक है, महम के जो ये महम के हैं किसने राममाला काव्य की रचना की है? तो वो की है सैयद गुलाम हुसैन ने। ठीक है, ये कहाँ के निवासी थे? ये थे महम के। ये कहाँ पड़ता है? रोहतक में। ठीक है, और इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 1709 ईस्वी में। कब हुआ था? 1709 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, दाहिने हाथ का शंख किस लेखक की रचना है? ऑप्शन है जैतराम, बी है गुलाम हुसैन शाह, सी है कृष्ण गोस्वामी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी गुलाम हुसैन शाह। गुलाम हुसैन शाह दाहिने हाथ का शंख जो ये लेख रचना है इसके लेखक कौन है? वो लेखक है गुलाम हुसैन शाह। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अहमद बख्श खान की निम्न में से कौन सी प्रसिद्ध काव्य रचना है? ऑप्शन ए है आनंद रामायण, बी है कृतिवास रामायण, सी है थानेसरी रामायण और डी है कंब रामायण। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी थानेसरी रामायण। जो थानेसरी रामायण है ये अहमद बख्श खान की जो एक प्रसिद्ध काव्य रचना है, कौन सी है? थानेसरी रामायण। अगला क्वेश्चन है, भक्त व संगीतज्ञ सूरदास किसके समकालीन थे? ऑप्शन ए है हुमायूं, बी है औरंगजेब, सी है बाबर और डी है अकबर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी अकबर। भक्त व संगीतज्ञ सूरदास किसके समकालीन थे? अकबर के समकालीन थे। ठीक है, सूरदास का जन्म कहां पे हुआ था? सूरदास का जन्म हुआ था फरीदाबाद में, फरीदाबाद के सीही गांव में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूर्य कवि के नाम से किसे पुकारा जाता है? इन्हें हरियाणा का तानसेन भी कहते हैं। ऑप्शन ए है पंडित नेकीराम, बी है पंडित लक्ष्मीचंद, सी है पंडित तुलाराम और डी है डॉक्टर सतीश कश्यप। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पंडित लक्ष्मीचंद। ठीक है, सूर्य के, हरियाणा के सूर्य कवि कौन है? सूर्य कवि है पंडित लक्ष्मीचंद और इन्हें हरियाणा का तानसेन भी बोला जाता है। ठीक है, क्या बोला जाता है? तानसेन। इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था सोनीपत के जाटी कला गांव में, सोनीपत के जाटी कला गांव में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा नाटक साझा सीर किसकी रचना है? ऑप्शन ए है रामफल चहल, बी है श्रीधर, सी है शंकरलाल और, और डी है राजा राम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए रामफल चहल। हरियाणा नाटक साझा सीर, जो ये साझा सीर है हरियाणवी नाटक, ये किसकी रचना है? रामफल चहल की, ठीक है। इनका जन्म हुआ था कहाँ पे? भिवानी में, भिवानी के नीमड़ी गांव में, ठीक है। कब हुआ था? 16 फरवरी 1956 को। अगला क्वेश्चन है, संस्कृत ग्रंथ ग्रंथ श्री भक्त फूल सिंह चरित्रम के लेखक कौन हैं? ऑप्शन ए है रामचंद्र, बी है पंडित विद्यानिधि, सी है छाजूराम शास्त्री और डी है जयराम शास्त्री। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी पंडित विद्यानिधि, ठीक है। पंडित विद्यानिधि किसके लेखक हैं? संस्कृत ग्रंथ श्री भक्त फूल सिंह चरित्रम, श्री भक्त फूल सिंह चरित्रम जो ये संस्कृत ग्रंथ है इसके लेखक हैं पंडित विद्यानिधि, ठीक है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें ताकि आगे जो भी वीडियोस हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके और जो भी आपका आपके डाउट्स हों वो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.